Dosto ranu mandal ke bare me to aapne suna hi hoga. जी हाँ दोस्तों, एक ऐसी महिला जो सोशल मीडिया के ज़रिए इतनी ज़्यादा वायरल हो गई कि आज वो एक अच्छे से अच्छे पोजीशन पर है। दोस्तों वो क्यों हुई, कैसे हुई और किसने उसको वायरल किया और वो आज जहाँ पर जिस मुकाम पर है वो मुकाम पर किसकी वजह से है, वो सब बातें मैंने एक वीडियो में कैद करके रखी है। वो वीडियो भी मैंने आपके लिए बना के रखे है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो पहले से वो वीडियो आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी, तुरंत ही जाके वो वीडियो देखें, क्योंकि ranu mandal की जो भी स्टोरी है वो उसमें कैद है। जी हाँ दोस्तों, उसकी full story मैंने एक वीडियो में बना के रखी है। तो दोस्तों ऐसी बात सामने आ रही है, ranu mandal ने एक सॉन्ग गाया है जो कि हिमेश रेशमिया के साथ रिकॉर्ड किया है। जी हाँ दोस्तों, उस सॉन्ग का नाम है terimerikahani। उस सॉन्ग के लिए हिमेश रेशमिया ने उसको कुछ फीस दी है। वो फीस कितनी है और Salman Khan ने भी उसको कुछ गिफ्ट किया है, वो गिफ्ट क्या है, वो सब बातें आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो ये सब न्यूज़ देखने के लिए बने रहे इस वीडियो में लास्ट तक। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आगे भी आपको ऐसे ही वीडियोज़ मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, this is Anil Lahiri and you watching thavnes baba. जी हाँ दोस्तों, ranu mandal जो कि एक आज बेहतरीन कलाकार कही जाती है, एक लेडी सिंगर कही जाती है। दोस्तों थोड़ी शॉर्ट में मैं बता देता हूँ कि ranu mandal कौन है। दोस्तों ranu mandal पश्चिम बंगाल के रेलवे स्टेशन पर गाना गाकर अपना पेट गुजारती थी। जी हाँ दोस्तों, वो अलग अलग ट्रेन में जाके रेलवे स्टेशन पर बैठकर या फिर यूँ कहे कि फुटपाथ पर बैठकर वो गाना गाती थी और कुछ लोग उन्हें खाने के लिए कुछ देते थे, कुछ पैसे देते थे, यहाँ तक कि कुछ पीने के लिए भी कुछ पानी वगैरह कुछ देते थे। इसीलिए वो रेलवे स्टेशन पर गाना गाती थी और वो अपना पेट गुजारती थी। लेकिन दोस्तों बहुत ही जल्द वो एक वीडियो शूट होने की वजह से, उसका एक वीडियो वायरल होने की वजह से वो इतनी ज़्यादा फेमस हो गई कि हिमेश रेशमिया के साथ उसका एक गाना रिकॉर्ड हुआ है। जी हाँ दोस्तों, हिमेश रेशमिया की अगली फिल्म आने वाली है जो कि है हैप्पी हार्डी एंड हीर। उसमें ranu mandal ने एक सॉन्ग रिकॉर्ड किया है जिसका नाम है terimerikahani। दोस्तों अगर वो गाना आपने नहीं सुना तो यूट्यूब पर जाकर वो गाना सुन सकते हैं। बेहद ही बेहतरीन गाना ranu mandal और हिमेश रेशमिया ने रिकॉर्ड किया है। दोस्तों ये तो बात हो गई कि ranu mandal ने गाना रिकॉर्ड किया है, लेकिन एक बात आपको बता दूं कि हिमेश रेशमिया ने ranu mandal के गाने पर उसको फीस दी है। वो फीस है 6 से 7 लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, ranu mandal ने सपने में भी इतने रुपए कभी नहीं देखे होंगे, उतने रुपए हिमेश रेशमिया ने उनको गाने के लिए फीस दी है। लेकिन दोस्तों इसमें ट्विस्ट ये है कि ranu mandal ने ये गिफ्ट, ये फीस यानी कि 6 से 7 लाख रुपए लेने के लिए मना कर दिया। दोस्तों Ranu Mandal ने जैसे ही मना किया, तुरंत ही बाद हिमेश रेशमिया ने उसको ज़बरदस्ती वो पैसे देकर उनको फीस दे दी है। तब दोस्तों हिमेश रेशमिया ने एक बात भी कही है कि अब तुम्हें बॉलीवुड में सुपरस्टार बनने से कोई भी नहीं रोक सकता है। दोस्तों सोचने वाली बात है कि कोई भी व्यक्ति अपने बारे में ऐसा कब बोल सकता है जब अपने में कुछ टैलेंट रहा होता है, जब अपने पास कुछ हुनर होता है। उसी तरह दोस्तों ranu mandal के पास भी गाने का हुनर था। दोस्तों ये तो बात हुई कि हिमेश रेशमिया ने उसको गाने के लिए फीस दी थी, लेकिन दोस्तों सुनने में आया है कि सलमान खान ने ही हिमेश रेशमिया को कहा था ranu mandal को अपने मूवी में एक गाना रिकॉर्ड करने के लिए कहा। दोस्तों Salman Khan को तो आप जानते ही होंगे, जो कि नए नए चेहरे को बॉलीवुड में एंट्री देते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि सलमान खान अपनी सैलरी की 75% जो रकम होती है वो चैरिटी में दान कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए सलमान खान को बॉलीवुड के गॉडफादर कहे जाते हैं। दोस्तों सलमान खान और ranu mandal के बीच में भी एक बात सामने आई है, वो बात यह है कि सलमान खान को जब पता चला कि ranu mandal के पास कुछ रहने के लिए घर भी नहीं है, तब सलमान खान ने ranu mandal को 55 लाख रुपए का एक घर खरीद कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, इस घर को सलमान खान ने गिफ्ट के तौर पर दिया है। दोस्तों घुमा फिरा के बात करें तो हिमेश रेशमिया ने उसकी फीस 6 से 7 लाख रुपए और सलमान खान ने उसको एक घर खरीद के दिया है जो कि है 55 लाख रुपए का। दोस्तों ये बात कितनी सही है वो तो आपको आगे पता चल ही जाएगा, लेकिन सलमान खान बॉलीवुड इंडस्ट्रीज के गॉडफादर कहे जाते हैं, इसीलिए 99% बात सही हो सकती है, क्योंकि सलमान खान नए चेहरे को चांस देता है उसका हुनर दिखाने का। तो दोस्तों आज की यही वीडियो थी कि सलमान खान और हिमेश रेशमिया ने ranu mandal को क्या क्या गिफ्ट किया है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगे वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में कुछ नया जानने मिला हो, कुछ नया सीखने मिला हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आगे भी कुछ नया जानना है, आगे भी कुछ नया सीखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। और दोस्तों इसके रिलेटेड आपको मुझे कुछ भी सवाल करने हैं तो आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।